मुझे तलाक नहीं चाहिए। एक महिला अपने पति को तलाक दे रही थी। उसके दो बच्चे थे। महिला के वकील ने सारी तैयारी कर रखी थी। बस पति के साइन बाकी थे। पति ने वकील से एक अनुरोध करते हुए कहा, मुझे पता है कि अब मैं अपनी पत्नी और बच्चों से जीवन भर के लिए दूर होने जा रहा हूँ। मेरी एक गुजारिश है कि मेरी पत्नी से कहो कि मैं अपनी पत्नी और बच्चों के साथ आखिरी कुछ घंटे बिताना चाहता हूँ। वो बच्चों को कल कोर्ट में ले आए। वहाँ से मैं उन्हें अपने साथ ले जाऊँगा। उसके बाद मैं आकर हस्ताक्षर कर दूँगा। सुबह उसकी पत्नी और बच्चे कोर्ट में आ गए। पति ने अपनी पत्नी और बच्चों को कार में बिठाया और उन्हें घूमने ले गया। बच्चे कभी माँ से लिपट कर प्यार करते तो कभी पापा से लिपट जाते। कभी आइसक्रीम खाने की जिद करते तो कभी पार्क में जाने की जिद करते। उनके पापा ने उनको आइसक्रीम खिलाई, उसके बाद होटल में ले जाकर अपने हाथों से खाना भी खिलाया और अपने बच्चों को देखते हुए उनके आंखों से आंसू भी छलक रहे थे। फिर अपने बच्चों को पार्क में ले गए, जहां जाकर बच्चे खुशी से खेलने लगे और साथ ही साथ अपने माता पिता से लिपट जाते और माता पिता भी उनसे प्यार करते थे। फिर पापा ने अपने बच्चों और अपनी पत्नी के लिए ढेर सारे गिफ्ट भी खरीदे और बच्चों को कार में बिठाकर कोर्ट की तरफ चल पड़े। बच्चे अपने पापा से कहने लगे, पापा पापा, हमें नानी माँ के घर नहीं जाना, हमें अपने घर जाना है। माँ से कहो ना कि वो हमें अपने घर ले चले। काफी समय बीत चुका था और वकील बार बार फोन कर रहा था कि कोर्ट बंद होने वाला है, तुम लोग जल्दी आ जाओ, मुझे भी अपने घर जाना है। मगर पति का अपनी पत्नी और बच्चों से बिछुड़ने का मन ही नहीं कर रहा था। पति की आंखों से आंसू बहने लगे। बेटी ने देखा तो फौरन पूछा, क्यों रो रहे हो पापा? पिता ने कहा, नहीं, मैं नहीं रो रहा हूँ, मेरी आंखों में कुछ चला गया है। रास्ते का सफर बड़ी जल्दी खत्म हो रहा था और ना चाहते हुए भी कोर्ट पहुंच गए। बच्चों ने कहा, हम कहाँ जा रहे हैं, यह हमारा घर नहीं है, हमें अपने घर जाना है, और रोना शुरू कर दिया। पिता ने अपने आंसुओं को रोकते हुए दबी आवाज में कहा, बेटा अभी चले जाएंगे घर, बस ये थोड़ा सा काम है। कमरे में पहुंचते ही वकील साहब ने कागजों पर हस्ताक्षर करने को कहा, जिस पर पत्नी ने वकील से कहा, मैं अपने पति को तलाक नहीं देना चाहती, मैं अपना केस वापस लेती हूँ। इसके बाद पत्नी और पति दोनों ने एक दूसरे से माफी मांगी कि वह दोनों अपनी अपनी जिद की वजह से अपना घर बर्बाद करने चले थे और साथ ही अपने बच्चों की जिंदगी भी। अपने अहंकार को थोड़ा अलग करके किसी और की सहायता लेने के बजाय पति पत्नी खुद अपनी समस्याओं को सुलझा लें तो कोई गलतफहमी दूर हो जाएगी और कई रिश्ते टूटने से बच जाएंगे। मेरी कामना है कि ये बात लोगों के दिलों तक पहुंचे तो वे अपने अनमोल रिश्तों को खोने से बच जाएंगे। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।